गुड वुमन बनने के लिए यकीनन बहुत अच्छी परवरिश कॉंट्रिब्यूटर होती है तो परवरिश की बात हुई है तो बच्पन में मुझे आप जरा ले चलो मुझे एक तो आपके तस्वीरे भी देखनी है बच्पन की अगर आप दिखा सको और दूसरा ये की बच्पन कैसा था सपना का बच्पन I think जब मैं एट स्टेंडर में थी 2008 की बात करें पैदा कहा हुई थी पैदा मैं मेरी मम में बताती है मेरा बार्थ प्लेस मही पालपूर है मैं मही पालपूर में मेरे ताई जी के घर पे पैदा हुई थी हम बॉन, बॉटम, दिल्ली Wikipedia नॉर्मली जूट बोलता है तभी मैं उस पिल्वरोसा नहीं कर रही हूँ और मैं अपने दर्शकों को भी बता दूँ कि मैं आज सारा कुछ यहीं पूछ रही हूँ मैं पहले से कुछ प्रेप करके नहीं आई हूँ पिकाज मैं भी सपना को जानने आई हूँ विकिपेडिया जिसने भी बनाया मुझे नहीं पता नॉर्मली मैंने नहीं बनवाया था क्योंकि मुझे लगता है कि वहां से इंफॉर्मिशन निकालना शद बहुत इजी है लेकिन जो हम खुद बताएंगे वह ज्यादा इंपक्ट दूसरों में डालता है तो मेरा बर्स प्लेस महिपालपूर है बॉन बॉटम मैं दिली की हूँ मेरा परवरिष चितनी भी हुई है दिली में स्कूल भी मेरे दिली में रहे हैं लेकिन मेरी मा प्रॉपर ठेट हर्यान भी है तो गुडगाउं से है और गुडगाउं हर्याना का यू वो बोलता ना तो शायद उनका थोड़ा हो है और रिप्रेजन्ट शुरू से ही हर्याना को करते हैं हर्याना से एक तरीके का लगाव है इसकी बोली से नॉर्मली जैसे हम बातशीत करते हैं तो काफी बार मैंने महसूस किया कि हर्याना के ही लोग स्पीचलेश हो जाते हैं मतलब फेकनेस जो आ जाती है लोगों में अपनी बोली को रिप्रेजन्ट करने यसे डरते हैं लेकिन हर्याना की जो लेंगवेज है अगर आप इसको अच्छे से लोगे हम तेज जरूर बोल सकते हैं हम लाउड जरूर है लेकिन हम कभी गलत नहीं है हम बड़े प्यार से बात करने की कोशिश भी करें हम तब भी नहीं कर सकते because we are always loud कभी-कभी मुझे भी ऐसा feel होता था कि मम्मी डाट रही है मम्मी प्यार भी करती है तो खा ले ना तो उनका जो खा ले ना होता था था ना वो प्यार से भोलती है लेकिन यह हमें एकसप्ट कर लेना चाहिए कि हम loud हैं प्यार हम उतना ही करते हैं हमारी तहजीव होई है जिसे जितनी तमीज से आप बात करते हैं उतनी तमीज से हम करते हैं बस हम loud जाते हैं और कुछ ने इस कूल कौनसे स्पूल गई हैं आप अगल Schools मने, ten-ij-four school बख्ले वाने Delhi में आदश school में पड़ी हूँ गया नो Normally मैं इतने international school में नहीं बड़ी बड़ी, चुटे-चोटे school बड़ी लिए-, यही अपके, जो fans हो जानना चाहिए क्योंकि, school basically कि लेवल का है, वो थल decides करता है आपका मयार क्या होगा आपने कभी ये बात नोट नहीं कि अब जैसे मेरे बहांजे दोनों स्कूल जाते है और मैं टेक्नोलोजी देखते हूँ आज का डिजिटल कितना स्ट्रॉंग है जैसे उनका होमवक फोन पे आता है कोई कल्च्रल इवेंट है फोन पे आता है उसकी मा को डे टो डे अपडेट मिलती रहती है क्या मेरे बच्चे कर रहे है आज उनका प्रिजेंटेशन है आज यह है आज वो है नॉर्मली मैं दो-चार दिन पहले उनके स्कूल में भी गई थी डांडिया नाइट थी तो मतलब मैं कभी-कभी सोचते हैं यह फैसिलिटीज हमें उस दौरान मिलती तो आज तो हम कुछ और ही होते है अज तो हमने फिर दुनिया का वही बात है कि हमने लावा पैदा कर देना था हम तो भार निकल जाते हैं तो कभी-कभी दुख भी होता है लेकिन जिन स्कूल ज लड़कों के साथ बिठा दूंगी तो वह एक डरसा हो जाता लेकिन आप नौर्मली हो गया पर यह जो दौर है मेरे ख्याल से यह जादा अच्छा है कि आप नौर्मली सबसे बात कर सकते हो आपको डर नहीं है कुल्श्रल इवेंट्स होते हैं और मेरे ख्याल से पीड हो ग सबस्क्राइब करते हैं तो मा बैठके होमवग कराती थी कर लो पढ़ लो मम्मी का तो मम्मी की दंकी अलग होती थी पढ़ाई नहीं की तो तुमसे धाबे पर बरतन मझवाऊंगी यह करवाऊंगी वो खर तो वह हमारा टाइम पीरेड ता वह अच्छा था था मालब डरते और मेरे में है आदत कि मैंने कुछ भी नया देखा न तो मामने पुरानी लाइफ में वापस भाग जाती हो के यार यह उस टाइम पे होता तो क्या होता जैसे आज बड़ी-बड़ी गाडियों में बंदे आता है बैंटले यह वो फला हम पैदल स्कूल जाते थे यार बैद